इसी तरह से हम देखें जो फोर डी श्रेणी है, वहाँ पर भी जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम देखें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यिट्रियम 39 से ये श्रेणी प्रारंभ होती है और यहाँ पर भी जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह होता है four d one five s two. इसके बाद है जर्कोनियम 40, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है four d two five s two. इसके बाद आता है नियोबियम। नियोबियम में हम देखें इसका परमाणु क्रमांक है 41 और इसमें हम देखें कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में फिर से कुछ अपवाद देखने को मिलता है और यहाँ पर फोर डी में चार इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं जबकि फाइव एस में केवल एक इलेक्ट्रॉन होता है। इसके बाद आते हैं मॉलिब्डेनम। यहाँ पर भी हम देखें कि बिल्कुल क्रोमियम की तरह इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ पर मिल रहा है और यह है four d five, five s one. इसके बाद आता है आपका टेक्नीशियम। यहाँ पर हम देखें कि ये four d six, six, five s one electronic विन्यास मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर देखें रुथेनियम, यहाँ पर है four d seven five s one electronic विन्यास मिलता है। इसके बाद आता है रोडियम, जिसमें कि four d eight five s one electronic विन्यास मिलता है। और इसके बाद हम देखें कि पैलेडियम 46, पैलेडियम 46 में भी एक अलग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ पर हम देखें कि यहाँ पर 5s में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं होते, जबकि यहाँ पर फोर डी टेन इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पाया जाता है। तो यहाँ पर हम देखें कि जो पैलेडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है यह भी अलग है। उसके बाद हम देखें कि सिल्वर में, तो सिल्वर में बिल्कुल कॉपर की तरह इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखने को मिलता है। यहाँ पर फाइव एस में एक ही इलेक्ट्रॉन होगा और उसके बाद जो फोर डी है उसमें पूरे दस इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसके बाद हम जान चुके हैं जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है कैडमियम 48 और इसमें फाइव एस ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन है तथा फोर डी में पूरे दस इलेक्ट्रॉन हैं। इसके बाद हम देखते हैं जो पांचवी संक्रमण श्रेणी फाइव डी श्रेणी है या जिसे हम कहेंगे तृतीय संक्रमण श्रेणी, इसमें उपस्थित जो तत्व हैं इसमें आप देख रहे हैं लैंथेनम 57 और लैंथेनम 57 में यहाँ पर जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है वह 5d उपकोश में प्रवेश करता है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है six s two five d one. इसके बाद हम देखें सीधे हाफनियम 72 आ जाता है। हाफनियम 72 में यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वह 5d में आप देख रहे हैं दो है तथा यहाँ पर 6s में भी दो इलेक्ट्रॉन है। इसके बाद है टेंटेलम, जिसमें कि फाइव डी में तीन इलेक्ट्रॉन है तथा सिक्स एस में दो इलेक्ट्रॉन है।
इसके बाद हम देखें टंगस्टन। टंगस्टन में 5D में 4 इलेक्ट्रॉन है तथा 6s में यहाँ पर भी 2 इलेक्ट्रॉन है। इसके बाद हम देखें रीनियम। रीनियम के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में सामान्य है, जिसमें 5D में 5 इलेक्ट्रॉन है तथा 6s में पुनः 2 इलेक्ट्रॉन है। इसके बाद हम देखें ऑस्मियम। ऑस्मियम में भी हम देखेंगे कि 5D में 6 इलेक्ट्रॉन है और उसके बाद 4s में 2 इलेक्ट्रॉन है। इसी तरह से इरिडियम में सिक्स एस टू और फाइव डी सेवन इसमें इलेक्ट्रॉन होंगे। इसके बाद हम देखें कि पुनः जो प्लेटिनम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह अलग है यहाँ पर, और यहाँ पर प्लेटिनम में देख रहे हैं हम कि सिक्स एस में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, जबकि फाइव डी में यहाँ पर 9 इलेक्ट्रॉन हैं। तो इस तरह से हम देखें कि यहाँ पर भी एक हमें अपवाद देखने को मिलता है। इसके बाद हम देखें गोल्ड, जिसका परमाणु क्रमांक 79 है। यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि गोल्ड में एक इलेक्ट्रॉन केवल सिक्स एस में है, जबकि पूरे 10 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर फाइव डी में उपस्थित हैं। इसके बाद आता है मरकरी, जो इस श्रेणी का अंतिम सदस्य है और इसमें एस तथा डी दोनों ही उपकोष पूरी तरह से भरे हुए होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर जो चतुर्थ संक्रमण श्रेणी है या जिसे हम सिक्स डी श्रेणी कहते हैं, उसके तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो जो सिक्स डी श्रेणी है आप देख सकते हैं ये प्रारंभ होती है एक्टिनियम 89 से, और चूंकि इसमें जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है वह सिक्स डी ऑर्बिटलों में सबशेल में प्रवेश करते हैं। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है सेवन एस में 2 इलेक्ट्रॉन जाते हैं और उसके बाद सिक्स डी में एक इलेक्ट्रॉन भरना शुरू होता है। इसके बाद आता है रदरफोर्डियम। रदरफोर्डियम 104, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वह six d two seven S two होता है। इसके बाद आता है यहाँ पर डुबेनियम। डुबेनियम में भी जो सिक्स डी थ्री और सेवन एस टू इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। इसके बाद आता है यहाँ पर सिबर्जियम। सिबर्जियम में हम देखें कि सिक्स डी फोर और सेवन एस टू इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। इसके बाद आता है बोहरियम 107। तो बोहरियम में जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप देख सकते हैं यह है सिक्स डी फाइव और सेवन एस टू। इसके बाद हैसियम 108, इसमें जो डी सबशेल में 6 इलेक्ट्रॉन होते हैं तथा जो एस उपकोष है उसमें 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसके बाद आता है मेंटनेरियम। मेंटनेरियम 109, इसमें जो सिक्स डी में यहाँ पर सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं तथा सेवन एस में यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसके बाद आता है यहाँ पर डर्म स्टेडियम। डर्म स्टेडियम में हम देखें कि सिक्स डी में एट इलेक्ट्रॉन होंगे तथा सेवन एस में दो इलेक्ट्रॉन इसमें पाए जाएँगे। इसके बाद आता है रोंटजीनियम। रोंटजीनियम में हम पुनः देखेंगे कि डी में पूरे 10 इलेक्ट्रॉन है डी उपकोश में, जबकि एस में केवल एक इलेक्ट्रॉन उपस्थित है। इसके बाद अंतिम सदस्य है कॉपरनिसियम, जिसमें कि सेवन एस में दो इलेक्ट्रॉन हैं, जबकि सिक्स डी में यहाँ पर 10 इलेक्ट्रॉन उपस्थित हैं। तो इस तरह से हम देखें कि ये है पूरे चारों संक्रमण श्रेणियों की इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, जहाँ पर कहीं-कहीं पर हमें अपवाद देखने को मिलते हैं। संक्रमण तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जान लेने के बाद आइए अब हम आगे बढ़ते हैं इनके गुणों के विषय में जानने के लिए। जो संक्रमण तत्वों में जो डी कक्षक होते हैं वो इनके एस तथा पी कक्षकों की अपेक्षा परमाणु की सतह पर अधिक प्रक्षिप्त होते हैं, ज़्यादा बाहर की ओर प्रोजेक्टेड रहते हैं और इस वजह से ये अपने परिवेश से अधिक प्रभावित होते हैं। साथ ही साथ इसी प्रकार चूँकि स्वयं प्रभावित होते हैं, इसलिए अपने चारों ओर के जो परमाणु हैं उनके या अणु होते हैं उनके द्वारा ये को उनको ये प्रभावित भी करते हैं। कई बार हम देखते हैं कि कई बार जो इन तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होते हैं, यानी कि जो इनका डी एन इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यदि इनका आयनों का समान होता है तो इन तत्वों के चुंबकीय तथा इनके इलेक्ट्रॉनिक गुण भी बिल्कुल समान होते हैं। यहाँ पर हम देखें कि चूँकि हमने देखा कि इन डी ऑर्बिटलों में, संक्रमण तत्वों के डी ऑर्बिटलों में आंशिक रूप से भरे हुए डी कक्षक उपस्थित होते हैं और इन आंशिक रूप से भरे हुए डी कक्षकों की वजह से ये डी ब्लॉक तत्व कुछ अभिलाक्षणिक गुण भी दर्शाते हैं, जैसे कि ये भिन्न भिन्न प्रकार की ऑक्सीकरण अवस्थाएँ दर्शाते हैं, ये रंगीन आयन बनाते हैं, ये संकुल कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का निर्माण करते हैं। इसके अलावा इनमें बहुत अच्छा उत्प्रेरकीय गुण भी पाया जाता है और साथ ही ये चुंबकीय प्रॉपर्टी, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी भी शो करते हैं। इस तरह से हम देखें कि यहाँ पर और इन गुणों की वजह से ये एस ब्लॉक तत्वों तथा पी ब्लॉक तत्वों से कुछ भिन्न होते हैं, या जिसे हम कहें असंक्रमण तत्वों की तुलना में ये भिन्नता प्रदर्शित करते हैं।
एक और महत्वपूर्ण बात, असंक्रमण तत्वों के विपरीत हमने जहां पर देखा जो असंक्रमण तत्व यानी कि जो एस ब्लॉक और पी ब्लॉक के जो तत्व होते हैं, वहां पर हम देखते हैं कि इनके गुणों में वर्ग में समानताएं पाई जाती हैं। यानी कि एक वर्ग के में जब हम ऊपर से नीचे की तरफ चलते हैं तो सभी तत्वों में कुछ रासायनिक, भौतिक और रासायनिक गुणों में समानता पाई जाती है। लेकिन यहाँ पर हम देखें कि जो संक्रमण तत्व हैं उनमें वर्ग की समानता की तुलना में क्षैतिज समानताएं ज़्यादा पाई जाती हैं। यहाँ पर जो सामान्य अभिलक्षण होंगे, कहीं-कहीं पर वर्ग में भी समानताएं मिलती हैं, लेकिन इनमें क्षैतिज समानताएं ज़्यादा मिलती हैं तथा इनके गुणों में जो ट्रेंड्स पाए जाते हैं, प्रवृत्तियां पाई जाती हैं, वह भी क्षैतिज प्रवृत्ति अधिक पाई जाती है। अब हम देखते हैं पहले संक्रमण तत्वों के कुछ सामान्य गुण और उसके बाद उनके कुछ जो विशेष गुणों को जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं संक्रमण तत्वों के कुछ सामान्य गुण। जैसे कि हमने कहा कि जो भी संक्रमण तत्व हैं वो सभी धातुएं हैं और इसीलिए ये सभी धातुओं के अभिलाक्षणिक गुण प्रदर्शित करते हैं। धातुओं के जो सामान्य गुण हैं या अभिधात्विक गुण जो हैं, आप जानते हैं इनमें गुण होता है जैसे कि उच्च तनन सामर्थ्य, यहाँ पर टेंसाइल स्ट्रेंथ। तो हम जानते हैं कि जो कुछ धातुएं हैं जैसे कि हम लें टंगस्टन, तो टंगस्टन एक नेचुरल जो प्राकृतिक रूप से वह धातु है जिसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है या सर्वाधिक होती है। हालांकि जो मिश्र धातुएं हैं, आयरन के मिश्र धातुएं जो स्टील हैं, उनमें भी उनकी भी टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, लेकिन जो प्राकृतिक रूप से तत्व है टंगस्टन, उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है। तनन सामर्थ्य से मतलब है कि जब हम इसके सिलेंडर बनाकर इसको दोनों तरफ से जब हम उनको खींचते हैं तो वह उस खिंचाव का, उस तन्यता का कितना प्रतिरोध करता है, क्योंकि जिनकी तनन सामर्थ्य बहुत कम होती है वो आसानी से खींचते ही वो टूट जाते हैं, उनको हम भंगुर कहते हैं। लेकिन जिसकी धातु की टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है वो उस खिंचाव का प्रतिरोध करता है और इसके बाद हम देखें कि उसमें वो तुरंत टूटता नहीं है। दूसरा हम गुण देखें तन्यता यानी कि डक्टिलिटी। तन्यता से तात्पर्य है कि कोई धातु कितनी आसानी से खिंचकर तार के रूप में परिवर्तित हो सकती है, या इससे हम धातु की सॉफ्टनेस को भी जान सकते हैं। और यहाँ पर हम देखेंगे कि वैसे तो सोना या तांबा ये धातुएं हैं जिनकी तन्यता बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन सबसे अधिक जो तन्य धातु है, डक्टिलिटी जिसमें पाई जाती है, वह है सोना, गोल्ड। और यहाँ पर देखा गया है कि जो लगभग एक ग्राम सोने का यदि हम टुकड़ा लें तो उससे लगभग दो किलोमीटर लंबे पतले तार खींचे जा सकते हैं। और ये आप जानते हैं इन पतले तारों की वजह से ही हम इनसे विभिन्न प्रकार के आभूषण तथा बहुत सारी आकर्षक चीज़ें बना पाते हैं। इसके बाद हम देखें कि आघात वर्धनीयता, मेलिएबिलिटी, ये भी धातुओं का एक महत्वपूर्ण गुण होता है। और आप जानते हैं कि यहाँ पर जो संक्रमण धातु में जो गोल्ड है वह भी सबसे अधिक मेलेबल धातु होती है। इसका मतलब यह है कि मेलेबिलिटी से तात्पर्य होता है कि वह धातु दबाव का या जब उस पर आघात किया जाता है तो उसका उसको वो उससे उसमें कितना ज़्यादा प्रसार होता है। जितना ज़्यादा उसमें प्रसार होगा उतनी पतली शीटें उसकी बनाई जा सकती हैं। तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे मिठाइयों में या पान में हम देखते हैं कि इनके वर्क, जो पतले पतले वर्क लगे होते हैं वो इसी वजह से इनके बनाए जा सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि ये जो धातुएं होती हैं का अगला जो गुण है वह है उच्च तापीय तथा विद्युत चालकता। तो ये भी संक्रमण धातुओं का गुण है। आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा जो विद्युत की सुचालक धातु होती है वो होती है सिल्वर और उसके बाद है कॉपर। तो यहाँ पर देखें तो इनकी तापीय तथा विद्युत चालकता भी बहुत अधिक होती है। इसके अलावा हम देखें जो धातुओं का गुण है वह है धात्विक चमक। तो यहाँ पर सभी धातुएं जो है बहुमूल्य धातुएं सिल्वर, गोल्ड, प्लैटिनम, ये सभी धात्विक चमक प्रदर्शित करती हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये जो है ये धातुओं के सामान्य गुण हैं। और इसके बाद हम देखते हैं कि इन धातुओं की जो एक महत्वपूर्ण गुण वो है संरचना। यहाँ पर जितनी भी चारों संक्रमण श्रेणियों की हम बात करें तो यहाँ पर जो जो असंक्रमण तत्व हैं यानी कि जिंक, कैडमियम, मरकरी तथा एक और तत्व यहाँ पर हम ले मैग्नीज, यदि इन तत्वों को छोड़ दें तो बाकी सभी तत्वों की एक निश्चित प्रारूपिक धात्विक संरचना पाई जाती है। जैसे हम देखें जो प्रथम संक्रमण श्रेणी है वहाँ पर स्कैंडियम, स्कैंडियम की जो है वह यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये H C P hexagonal close packed संरचना मिलती है और इसी तरह से यह बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक, इन दो संरचनाओं में यह पाया जाता है। इसी तरह से टिटेनियम भी है, वह एच सी पी और बी सी सी दोनों ही संरचनाओं में मिलता है। वेनेडियम केवल बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक संरचना में, बी सी संरचना में पाया जाता है। इसी तरह से क्रोमियम भी केवल बीसीसी संरचना में मिलती है। इसके अलावा जो मैग्नीज है यह एक विशेष प्रकार की संरचना में मिलता है। इसके अलावा भी यह बीसीसी संरचना में भी मिलता है और साथ ही साथ यह क्यूबिक क्लोज पैकिंग, जिसे हम कहते हैं सरल घनीय संरचना भी इसकी मिलती है। इसके बाद हम देखें आयरन। आयरन भी बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक बीसीसी संरचना में मिलता है और इसके अलावा यह एचसीपी संरचना, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग संरचना में भी मिलता है। इसी तरह से कोबाल्ट और निकल दोनों ही सीसीपी संरचना भी दर्शाते हैं, जबकि कोबाल्ट यहाँ पर एचसीपी संरचना भी दर्शाता है। कॉपर, कॉपर केवल क्यूबिक क्लोज पैकिंग सिंपल सरल घनी संरचना में पाया जाता है। इसी तरह से यहाँ पर जैसे कि मैंने पहले बताया जिंक यह एक विशेष संरचना में भी मिलता है और इसके अलावा यह हेक्सागोनल क्लोज पैक्ड यहाँ पर संरचना में भी प्राप्त होता है। इसके बाद हम देखें कि जो अगली श्रेणी है वहाँ पर यहाँ पर हम देखें कि ईट्रियम, ईट्रियम भी एचसीपी तथा बीसीसी दोनों ही संरचनाओं में मिलता है। जर्कोनियम यहाँ पर भी एचसीसी और बीसीसी संरचनाओं में मिलते हैं। इसी तरह से नियोबियम, मॉलिब्डेनम ये दोनों ही बीसीसी बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक संरचना में मिलते हैं। इसी तरह से हम देखें जो टेक्नीशियम है और रुथेनियम है यह एचसीपी संरचना में मिलते हैं, जबकि रोडियम, पैलेडियम तथा सिल्वर ये तीनों ही हम देखेंगे कि ये सिंपल क्यूबिक यानी कि सरल घनीय संरचना में मिलते हैं। इसके बाद जो अंतिम सदस्य है कैडमियम, यह भी एक सिंपल संरचना में मिलता है, एक विशेष संरचना में मिलता है और इसके अलावा यह एचसीपी संरचना इसकी होती है। इसी तरह से हम तृतीय संक्रमण श्रेणी को देखें तो यहाँ पर लेंथेनम है। लेंथेनम में है यह H C P hexagonal close packing, cubic close packing तथा बॉडी सेंटर क्लोज पैकिंग, यहाँ पर तीनों संरचनाओं में यह प्राप्त होता है। इसके अलावा जो हाफनियम है यह हम देखें एचसीपी और बीसीसी दोनों संरचनाओं में मिलता है। टेंटेलम बीसीसी संरचना में मिलता है, जबकि टंगस्टन भी यहाँ पर देखें बॉडी सेंटर क्यूबिक संरचना में मिलता है। इसके अलावा हम देखें जो रीनियम और ऑस्मियम है ये दोनों एचसीपी संरचना में हमें मिलते हैं।
इसके अलावा इरिडियम है, यह क्यूबिक क्लोज पैकिंग संरचना में मिलता है, प्लैटिनम भी क्यूबिक क्लोज पैकिंग संरचना में मिलता है तथा गोल्ड भी क्यूबिक, क्यूबिक क्लोज पैकिंग संरचना में मिलता है। जबकि मरकरी जो कि सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है तो इसकी कोई प्रारूपिक संरचना नहीं होती है, यह केवल एक विशेष संरचना में मिलता है। तो इस तरह से हम देखें कि जो संक्रमण तत्व हैं या जो डी ब्लॉक तत्व हैं उनमें सामान्य धातुओं के सभी गुण पाए जाते हैं और इसके अलावा इनमें सभी धातुओं की जो स्पेशल प्रारूपिक संरचनाएं हैं वो भी इनमें मिलती हैं। इसके बाद हम जानेंगे संक्रमण तत्वों के भौतिक गुणों के बारे में।